Anupama में देखने को मिलेगा कि बरखा और अंकुश अनुज को समझाते हैं कि कई बार सिर्फ घी ही नहीं बल्कि सच भी टेढ़ी उंगली से निकालना पड़ता है। ऐसे में अनुज उन दोनों से माया का सारा सच बाहर निकालने के लिए कहता है। बरखा किसी तरह से माया से उसके पति के बारे में जानने की कोशिश करती है, लेकिन माया उसे कुछ भी बताने से साफ मना कर देती है। दूसरी ओर अंकुश भी माया के बारे में ऐसी सच्चाई ढूंढकर लाता है जो खुद अनुज को हैरान कर देता है। Anupama में माया उसके साथ घुल मिलकर रहेगी। वो खुद के साथ साथ Anupama को भी छोटी अनु के लिए कार्ड बनाने के लिए कहेगी। इतना ही नहीं, वो उसे छोटी अनु की बचपन की वो सारी तस्वीरें दिखाएगी जो उसने अभी तक संभाल कर रखी थी। वो फोटोज देख खुद Anupama भी भावुक हो जाएगी। Anupama में जल्द ही दिखाया जाएगा कि बा वनराज के कान भरेंगी कि जैसे उन्होंने मिलकर Anupama को अमेरिका जाने से रोका था, उसी तरह काव्या को भी लंदन जाने से रोकना होगा। हालांकि यह देखना दिलचस्प होगा कि इस बार वनराज कौन सी चाल चलेगा। इसके अलावा दूसरी तरफ छोटी अनु माया को लोरी गाकर सुलाने की कोशिश करती है, लेकिन तभी अनुज Anupama वहां पहुंच जाते हैं। छोटी की नज़र उनको देख लेती है और वह भागकर अपने मम्मी पापा के कमरे में जाती है। दोनों उसे प्यार से जन्मदिन की बधाई देते हैं।